बिजली का खंभा बना बिवात का कारण मना करने पर बेरहमी से पिटाई करने का मामला आया सामते महिलाईं समेत कई लोग हुए घयल मामला जौनपुर जिले के मडियां हु ठाना अंतरगत रसुलपुर गाउँ का है जहां पर बिजली का खंभा लगाये चाने का बिरोध करने पर एक परिवार को बेरहमी से पिटाई करने का मामला साम ले आया है बताया जाता है कि रसुल पूर निवासी जितन्दर कुमार सरोज वो उनकी पत्नी वो उनकी परिवार के कई लोगों को बुरी तरह से मारा पिटा गया परतेच दर्थियों ने बताया कि जितंदर सरोज जब खंभा लगाने को लेकर मना किये तो उनको बिरहमी से पीटा जा रहा था तब ही उनकी पत्नी बीच बचाव करने गई तो दबंगो द्वरा उनकी पत्नी को भी मारा पीटा गया आईए जानते हैं क्या कहना है पीडित तेकेदार नहीं है तुसके बाद वनुद जो आ हैं बोड़ेक चाहरे क्या बाच में पार्च ग्राजा जो इसकेदार नहीं है मैं भी लाए उगाली गेर मैं भी जिया, उसी वाद वो को वोल्डिंगा रखा लिए जो प्रेव, प्रेम चले मेरे स्रेट में मारे, तब उत्तर मैं भी अमुप शुतर पकड़ाता है, तब लोग सम्मुझे में के सम्माल ने लड़े। गले पर आपको यह यह कैसे चोड़की निशानी थी? वह अमीत माधी, अमीत और संधी और राजा थ्रेम, इसकी सुचना आपने कहीं दी? मड़ियाओं दिये थे सब कोई समय नेगी, अमाग गये पहले बोले कि जाओ मेटकर जाच करा के आओ, तो कारवाई होगी, अमें गया, मेटकर जाच कराते ही, जब आया, पहले से जहारा लगा कर रख्ते होगे थे, बोले जाओ सुझे आओ, अभी तक उर्दोगा तो जब उभी कुछ ने हुआ है, ब्राइबेट लगा रहे हैं, ब्राइबेट लगा के रहे हैं, किसी कि जाओ सर्दारी आदमी कोई नहीं तरह हो, उज़ाज आदी है कि आदव मैनपूर की परधान है, वहीं खारा होके, और स्यामराज परधान नरायन को, क्या नाम है आपका? कहा कि खंभे को लेकर कैसा बीवाद हुआ, किस के संग कौन मारा पीट आप लोगों को? कि खंभा किस बेश पर गड़वार है थे क्या जो की कोई सरकारी सर्वेर, कहां वह लगवार हैं थे खेत में लगवावत रहें खेती में आए मेड़ पर लगवावत रहें हैं तक बुट गए गाए तरहें तो आप लोगों को चोटे आई हैं तो आप लोगों को चोटे आई हैं तो अब बुरी तरह साफ नहीं है किस थाने गए था लेकिन पोई सुनवाई नहीं किस थाने गए थे चुपा किस थाने गएं तो आप उनकी तो अब लोगों को निकाल दी है हम लोग चले आए तो आप यह कौन सा गां है क्या समस्या है जो खंबेकों लेकर बिवाद गाए था तो वहां कोई जो पोल गढ रहा था इनके खेत में गढ़ा रहा है